नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। हम लोग यहाँ पे UPPCS Prelims 2023 को ध्यान में रखते हुए करंट अफेयर देख रहे थे। वैसे करंट तो आने वाले सभी एग्जाम में जो भी अभी एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए जो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये करंट अफेयर। जैसे कि अभी आने वाला एग्जाम आप सभी को पता ही है कि अभी जो है UPPSC आपका तो होने वाला ही है, एडमिट कार्ड भी इसका आ चुका है। इसके अलावा ईपीएफओ होने वाला है आपको, तो उसमें भी ये इंपॉर्टेंट होगा। और उसके अलावा नेक्स्ट जो एग्जाम है uppsc, इसी मंथ में है, तो वहाँ भी ये आपको इम्पोर्टेंट होगा। UPPSC के एडमिट कार्ड आ गया है और मैं लिंक आपको वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया हूँ टेलीग्राम ग्रुप में, तो जो लोग भी एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं किए हैं जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो करंट अफेयर में हम पिछले लेक्चर में बात किए थे कि हम लोग जो भी अब टॉपिक करेंगे जहाँ से एग्जाम में बिल्कुल क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। और एक्चुअली आप देखेंगे पिछले 3-4 साल में तो यहाँ से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो इस क्रम में सबसे पहले हम लोग यहाँ पे घटना सार देखे थे, उसका 5 वीडियो जो है अपलोड कर दिया गया है। वो पूरे एक साल का आपका सार संग्रह है, उसको आप देख सकते हैं। वहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, उसमें सारे तरह का जो है इन्फॉर्मेशन कवर किया गया है। उसके अलावा हम लोग घटना चक्र देख रहे थे और ये घटना चक्र जो है मैगजीन काफ़ी बेहतरीन मैगजीन है, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा। और ये जो घटना चक्र का दृष्टि 2023 दिख रहा है, ये आपको 1 मई 2022 से लेके और 15 अप्रैल 2023 तक अपडेट किया गया है, ठीक है। तो इसमें लगभग जो है एक साल का करंट अफेयर कवर किया गया है, तो ये आपके लिए जो है काफ़ी जो है महत्वपूर्ण है। और यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही, बहुत बेहतरीन मैगजीन है। और इसमें जो है हम लोग सबसे पहले इसका एक जो है लेक्चर, लेक्चर नंबर फर्स्ट जो है हम लोग राष्ट्रीय परिदृश्य कवर किए थे। लेक्चर नंबर 2 जो है अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, और लेक्चर नंबर 3 भी आपको अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य ही कवर किया गया था। और लेक्चर नंबर 2 3 जो है यहाँ से देखेंगे आपके एग्जाम में 100% क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही, क्योंकि यहाँ पे जो हम लोग सूचकांक वगैरह पुरस्कार वगैरह देखे थे। इसके अलावा पिछला लेक्चर जो है आपको ये लगभग 20 25 30 मिनट का लेक्चर है, जहाँ पे जो है आर्थिकी का हम लोग डाटा देखे थे, यानी इकोनॉमिक्स का डाटा, वहाँ से भी क्वेश्चन आपके आते हैं। तो उसमें अभी एक आध लेक्चर और हम करा देंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। इकोनॉमिक्स का डाटा हर एक साल आपके एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे कोई आप एग्जाम दे। ये सब जो है डिमांडिंग टॉपिक है। तो आज जो हम लोग देखेंगे ये काफ़ी जो है डिमांडिंग टॉपिक है, और ये है आपका खेल परिदृश्य। और खेल से जो है हर एक साल क्वेश्चन देखने को मिलते ही हैं, ठीक है। तो इसमें जो है इसका पहला वीडियो होगा आपका खेल का, और इसके बाद जो है हम लोग एक पार्ट और करके इसको जो है फिनिश कर लेंगे। तो जो भी इंपॉर्टेंट खेल है वो सारा कुछ यहाँ पर हम लोग देखेंगे, बिल्कुल डिटेल में अच्छे से देखेंगे। तो आप लोग जो है अपना तैयारी करते रहें, रिवीजन करते रहें, टेस्ट देते रहें। और अब जब भी आप रिवीजन कर रहे हैं, टेस्ट दे रहे हैं, उसके बाद जैसे आप थकते हैं उस टाइम क्या करें, आप करंट अफेयर का ये लेक्चर देख लें, ठीक है। तो एक अपना जो प्रॉपर जो है रूटीन मेंटेन करें, ठीक है। पहले आप जैसे टेस्ट वगैरह कहीं से लगाते हैं तो टेस्ट लगा लें। ऐसे मैं टेस्ट पेपर जो है आपको टेलीग्राम ग्रुप में दृष्टि आईएएस का जो है प्रोवाइड कर दिया हूँ।
टेस्ट सीरीज में भी हम लोग यहाँ पे 20 प्लस टेस्ट जो है देख चुके हैं। इसमें हम लोग दृष्टि आईएएस, ध्येय आईएएस और जो है जीएस वर्ल्ड से देखे हुए हैं। तो ये जो है ऑलरेडी अपलोडेड है लेक्चर, तो यहाँ से भी जाके आप चाहें तो वीडियो को 1.5 करके और टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। मैं थोड़ा यहाँ पे टाइम भी आपको देता हूँ। इसके अलावा आप चाहते हैं पीडीएफ से जो है टेस्ट अटेम्प्ट करना तो टेलीग्राम ग्रुप में जाके पीडीएफ डाउनलोड कर लेंगे। और आज जो शाम को आपको मैं जैसे अपडेट भी कर दिया हूँ कि आपको जो है पिछले दिन मैं अपडेट किया था कि आपको जो है यहाँ पे पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। मैं ध्येय आईएएस का जो है लगभग आपका जो भी टेस्ट सीरीज हुआ है उसका पीडीएफ वहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो जो लोग भी चाहते हैं जाके टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं, मैं यहाँ पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए आज हम लोग देख लेते हैं महत्वपूर्ण खबर। तो ऐसे ही इसको देखेंगे आप लोग कि याद कर जाएं एक ही बार में, चूँकि वक्त जो है अब अधिक है नहीं। एडमिट कार्ड भी आपका आ चुका है, आप सभी को पता ही है। तो मैगजीन को ऐसे देखें कि एक बार में ही हम लोग याद कर जाएं, ठीक है। चलिए तो देखते हैं खेल परिदृश्य। अब इसमें जो है देखेंगे हम लोग तो क्रिकेट है एक, जहाँ से क्वेश्चन बनता है, टेनिस हो गया आपका, शतरंज हो गया, एथलेटिक्स हो गया, और विभिन्न जो खेल का आयोजन हुआ या आयोजन होने वाला है, यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो ग्रैंड स्लम होता है यानी लॉन टेनिस होता है 2022-23, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलते ही मिलते हैं। इसमें सबसे पहले ध्यान देंगे तो देखिए पूरे साल में आपको चार आयोजन देखने को मिलते हैं। एक हो गया Australia Open, French Open, Wimbledon और यूएसए। ये चारों जो है एक साल में आपको देखने को मिलते हैं और इसमें से एक क्वेश्चन जो है पूछने का चांस बहुत ही ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पे सबसे पहले देखेंगे तो पुरुष एकल विजेता देखें ऑस्ट्रेलियन ओपन में, ठीक है। अब इसमें जो ये प्रतियोगिता होता है इसमें बहुत सारा कैटेगरी है। एक आपका पुरुष एकल है, एक महिला एकल हो गया, एक पुरुष युगल हो गया, एक आपको महिला युगल हो गया, उसके बाद एक आपका नेक्स्ट होता है मिश्रित, ठीक है, मिश्रित युगल होता है। तो ये इसमें चार पांच कैटेगरी होता है, जिसमें जो मस्ट जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, दो आप तो एटलीस्ट इसमें याद करके रखेंगे ही, ठीक है। एक आपको महिला एकल और एक पुरुष जो है एकल, ये दोनों आप जरूर याद करेंगे, साथ साथ और सबको एक नज़र में ध्यान में रखेंगे। तो चलिए देखते हैं पुरुष एकल विजेता में अगर देखें तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में कौन जीते हैं, नोवाक जोकोविच जीते हैं, ठीक है। साथ ही साथ ध्यान देंगे आप तो विंबलडन में भी यही जीते हैं। ये ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 का है, बाकी सब 2022 का है, ठीक है। तो ये आयोजन अभी नहीं हुआ है, ये आयोजन हो जाएगा जैसे आपको डाटा अपडेट हो जाएगा। तो पुरुष एकल विजेता कौन बना है, नोवाक जोकोविच। किसको हरा के, तो यूनान के हैं आपको सित्सिपास, स्टाफनोस सित्सिपास, ठीक है। इनको हरा के जो है नोवाक जोकोविच जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन में जीते हैं। ये कहाँ के खिलाड़ी हैं, सर्बिया के हैं। ये भी कभी कभी एग्जाम में आपसे पूछा जाता है।
ठीक है, तो पहला ऑस्ट्रेलिया ओपन हो गया। दूसरा देखिए फ्रेंच ओपन, ठीक है, याद करते जाएंगे। फ्रेंच ओपन में कौन जीता है? राफेल नडाल जीते हैं, स्पेन से है ये, और कैस्पर रूड को हरा के, जो नॉर्वे के हैं, इनको हरा के फ्रेंच ओपन जीते हैं। विंबलडन की बात करें हम लोग तो नोवाक जोकोविच फिर इसमें जीते हैं, सर्बिया के हैं ये, और निक जो है किर्गियोस ऑस्ट्रेलिया को हरा के। यूएस ओपन की बात करेंगे अगर तो यहाँ पे कार्लोस अल्कराज स्पेन के जीते हैं और कैस्पर रूड को हरा के जीते हैं, ठीक है। अब ये काफ़ी कंफ्यूजिंग हो गया होगा, तो इसके लिए अगर आपके दिमाग में कोई ट्रिक लॉजिक आता है तो याद कर लेंगे। जैसे देखिए नोवाक जोकोविच यहाँ दो जगह जीते हैं, ऑस्ट्रेलिया और विंबलडन में, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप कर सकते हैं नो हो गया, आ हो गया और बी, नो आ बी अगर याद रख सकते हैं आप, ठीक है। तो नोवाक जोकोविच हो गया, किसमें किसमें जीते हैं? ऑस्ट्रेलिया और विंबलडन में, नो आ बी, ठीक है। ऐसे करके अगर आप अपने दिमाग में ये रखते हैं, बाकी कोई और लॉजिक आपके दिमाग में आए, ठीक है, कोई ट्रिक आए तो कर सकते हैं। तो मैं दो आपको अभी तक तो याद ही हो गया, नो आ और बी, मतलब ये हुआ कि नो का मतलब हो गया आपको नोवाक जोकोविच, आ का मतलब ऑस्ट्रेलिया ओपन और बी का मतलब क्या हो गया आपका विंबलडन, ठीक है। तो विंबलडन और ऑस्ट्रेलिया ओपन में कौन जीता है? नोवाक जोकोविच जीते हैं। चलिए जीत तो आपको याद हो गया होगा, नोवाक जोकोविच सर्बिया से हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन में जो है सित्सिपास इनको हरा के जीते हैं, जबकि विंबलडन में जो है निक किर्गियोस ऑस्ट्रेलिया को हरा के जीते हैं। आगे देखें फ्रेंच ओपन वाला, फ्रेंच में कौन जीते हैं? राफेल नडाल, ये स्पेन के हैं, ठीक है, और ये कैस्पर रूड को हरा के जीते हैं। यूएस ओपन में देखेंगे तो अल्कराज जीते हैं यहाँ पे, कार्लोस अल्कराज स्पेन के हैं और ये कैस्पर रूड को हरा के जीते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, याद हो गया होगा I think आप सभी को, एक दो बार रिपीट कर लेंगे याद हो जाएगा, ठीक है। फ्रेंच में राफेल नडाल, यूएस में क्या हो गए? कार्लोस अल्कराज। चलिए, और फ्रेंच और यूएस में दोनों में हारे हैं सेम खिलाड़ी, कैस्पर रूड ही दोनों में हारे हुए हैं, तो आपको याद ही हो गया होगा फ्रेंच और यूएस, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, महिला एकल की बात कर लेते हैं। तो महिला एकल में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की बात करें तो बेलारूस की खिलाड़ी हैं एरिना साबालेंका, एरिना साबालेंका जो है इसमें जीती है, और एलेना रिबाकिना को हरा के, जो कजाकिस्तान के हैं, ठीक है। तो महिला एकल में अगर बात करें ऑस्ट्रेलियन ओपन में तो कौन जीता है? एरिना साबालेंका, एरिना साबालेंका जीती है महिला एकल में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन में देखें तो ईगा स्वीटेक पोलैंड की है, ठीक है, ये जीती है फ्रेंच ओपन में कोको गॉफ अमेरिका को हरा के, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट देखेंगे हम लोग विंबलडन में, तो यहाँ पे देखें जो ऑस्ट्रेलिया में हारी है वही यहाँ पे जीती है एलेना रिबाकिना, ठीक है, और ओस जैम्बवार को हरा के। लास्ट आपका यूएस ओपन 2022 है, यहाँ पे ईगा स्वीटेक जीती है और ये जो है आपको ओस जेबियार ट्यूनिसिया को हरा के। ध्यान देंगे आप यहाँ पे तो एक महिला खिलाड़ी है जो दो यहाँ पे जो है ग्रैंड स्लैम जीतने वाली है, ये कौन है आपका? ईगा स्वीटेक। तो ईगा स्वीटेक जो है आपको फ्रेंच और यूएस दोनों में जीती है, ठीक है। ईगा स्वीटेक जो है फ्रेंच और यूएस दोनों में जो है ईगा स्वीटेक जीती है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए तो फ्रेंच में जो है आपको, फ्रेंच में बात करेंगे तो ईगा सीटेक जो है जीती है, ठीक है। चलिए इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में कौन है? एरिना साबालेंका है, एलेना रिबाकिना को हरा के, और महिला एकल में जो है एलेना रिबाकिना है, ठीक है, एलिना रिबाकिना यानी जो ऑस्ट्रेलिया में हारी है वही विंबलडन में जीती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हम लोग देख लिए महिला एकल, पुरुष एकल। पुरुष एकल में ऑस्ट्रेलिया में नोवाक जोकोविच हो गए, फ्रेंच में कौन हो गए? राफेल नडाल हो गए, विंबलडन में नोवाक जोकोविच हो गए और यूएस में कार्लोस अल्कराज हो गए, ठीक है। एक दो बार याद करेंगे, थोड़ा सा डिफिकल्ट है इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा टाइम एक्सपेंड किया आपके लिए। बाकी इसको एक नज़र में आप ध्यान में रखेंगे, जैसे देखिए यहाँ पे पुरुष युगल विजेता है, ठीक है, पुरुष युगल विजेता है और उप विजेता है। पुरुष युगल में देखेंगे तो रिंकी जो है हिजिकाता और जेसन कुबलर, ये दोनों ऑस्ट्रेलिया से हैं और ये लोग जो है पुरुष एकल में जो है यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 के विजेता हैं, रिंकी हिजिकाता और जेसन कुबलर, ठीक है, ह्यूग निस और जान जिलिस्की को हरा के। वैसे ही देखेंगे फ्रेंच के बाद अगर देखेंगे यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ओपन देख लिए हम लोग, ठीक है, उसके बाद फ्रेंच ओपन में देखें पुरुष जो है युगल में तो मार्लस जो है रिवालो, ठीक है, और जो है जीन जूलियन राजर, ठीक है। अब ये उतना अधिक इंपॉर्टेंट नहीं है, ये थोड़ा सा कम पूछता है एग्जाम में, बट आजकल एग्जाम में कभी एक आध बार देखने को मिला है, इसलिए एक नज़र में इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब नाम ही इनका थोड़ा सा है ऐसे टेढ़ा मेढ़ा, बाकी आप कुछ लॉजिक मैजिक यदि आपके दिमाग में आता है तो ध्यान रखेंगे। मार्सोलो और यहाँ पे जीन, दो लोग जो है यहाँ पे फ्रेंच ओपन में जीते हैं। विंबलडन में देखें तो मैथू और आपको मैक्स, ठीक है, मैथू और मैक्स। अब जिनको जो है क्रिकेट जो देखते होंगे तो ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर रहे मैथ्यू हेडन और मैक्सवेल, ठीक है, तो नाम जो है आपके दिमाग में आ सकता है। अब देखिए मैथ्यू हेडन या ये एवडेन है, मैथ्यू एवडेन और मैक्स परसेल है, ठीक है, तो ये दोनों जो है ऑस्ट्रेलिया के ही हैं, देखिए, ठीक है, दोनों कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के ही हैं। और ये जीत गए हैं कौन? विंबलडन 2022, ठीक है। निकोल जो है मैक्टिक और मेट जो है पाविक दोनों को हरा के। यूएस ओपन की बात करेंगे यहाँ पे तो राजीव राम अमेरिका के और जाय सैली सेवरी यूके के, ये दोनों लोग मिलके जो है यूएस ओपन जीते हैं 2022, ठीक है। वे वेस्ले कुलोफ और नील जो है स्कूप को हरा के जो है जीते हैं। अब देखिए जनरली जो है कोई आपको ये सब चीज़ बताता नहीं है, छोड़ देता है कि बिल्कुल आएगा ही नहीं, लेकिन अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो एटलीस्ट अगर ये आप एक बार देखे रहेंगे तो हो सकता है ऑप्शन एलिमिनेट करके वहाँ पे आप सॉल्व कर लें, ठीक है। आगे देखें महिला युगल की बात करते हैं हम लोग, तो देखिए बारबोरा क्रेजिकोवा है और कैटरीना सिनाकोवा है, ये दोनों लोग जीती है, दोनों चेक गणराज्य की है। और जापान के जो है सुको आमा और एना शिबाहारा को हरा के, ठीक है।
तो बारबोरा जो है क्रेजिवा, ठीक है, ये ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है 2023 की बात है। बारबोरा क्रेजिकिवा और कैटरीना सीना कोवा दोनों लोग जीती हैं इसमें, सुका आपको शुको वामो और एना शिबाहारा को हरा के। वैसे ही देखेंगे तो अभी हम लोग देख लिया आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है 2023। फ्रेंच ओपन की बात करें तो फ्रेंच ओपन में देखिए कैरोलिना जो है ग्रासिया और क्रिस्लिना माल्डोनोइका दोनों फ्रांस की है, ये जीती है फ्रेंच में, ठीक है। तो ध्यान से देखिए फ्रेंच ओपन में फ्रांस की ही लोग जीती हैं, कैरोलिना ग्रासिया और क्रिस्टिना मेंडो, कोको गॉफ और जेसिका पेगुला को हरा के। बाकी मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा, आप वहां से भी एक बार रिपीट कर सकते हैं, ठीक है। एक आध बार इसको देख लेंगे, थोड़ा सा ये डिफिकल्ट चीज़ है, ठीक है, चूंकि बहुत सारा यहाँ पे ग्रैंड स्लैम है, ठीक है, इसमें भी कैटेगरी अलग अलग हो गया तो थोड़ा डिफिकल्ट बन जाता है। अगर कोई एक रहता तो याद करना थोड़ा ज़्यादा आसान होता। विंबलडन 2022 की बात करें, बारबोरा क्रेजिवा और क्रेटनीना आपको सीएनओ, यानी ध्यान देंगे तो विंबलडन, विंबलडन में आप ध्यान देंगे तो, और यहाँ पे ध्यान दें ऑस्ट्रेलियन और विंबलडन दोनों में जो है सेम पेयर जीता है महिला में, ठीक है, बारबोरा और बारबोरा और कैटरीना, बारबोरा और कैटरीना जो है दोनों जो है ऑस्ट्रेलियन और विंबलडन में जीती हैं, ठीक है। बारबोरा और कैटरीना जो है साथ साथ इसमें भी जीती है, यहाँ पे लास्ट में देखेंगे तो यूएस में। तो एक तो आपके लिए हो गया कि ऑस्ट्रेलियन आपको विंबलडन और यूएस ओपन तीनों में जो है महिला युगल सेम खिलाड़ी जीती हैं, दोनों जो है चेक गणराज्य की है, बारबोरा क्रेजिकोवा कैटरीना। तो बारबोरा क्रे बारबोरा और कैटरीना, बारबोरा और कैटरीना याद रखेंगे, ठीक है। चलिए मिश्रित ये युगल है, एक बार ऐसे इसको देख लें, ठीक है। यहाँ पे आपका लुइसा जो है स्टेफनी और राफेल माटोश दोनों ब्राजील के हैं, ठीक है। उप विजेता इसमें सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना, ये दोनों भारत के हैं, मिश्रित युगल है। ये मिश्रित युगल इसलिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपके लिए चूंकि इसमें भारत के खिलाड़ी हैं उप विजेता में। तो मिश्रित युगल में जो है लुइसा स्टेफनी और राफेल माटोस किसको हरा के, सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना भारत। सानिया मिर्जा आपको पता है संन्यास ले चुकी हैं, ठीक है, तो इसलिए थोड़ा इंपॉर्टेंट है। जापान के जो है एना शिबाहारा और वेस्ले कुलहोप नीदरलैंड के, ठीक है, ये जापान और नीदरलैंड के ये लोग जो है आपको मिश्रित युगल में ध्यान देंगे तो उलरिके आई केरी नॉर्वे और जोरेन विलगेन बेल्जियम, इनको हरा के जीते हैं। अब इसको जो है एक नज़र में आप ध्यान रख सकते हैं, चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, वैसे चाहे तो एक बार इसको देख लें, ठीक है। तो पहला हम लोग देख लिए आपको ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में सानिया मिर्जा और जो है आपको रोहन बोपन्ना हारे हैं, जीते कौन है, लुइसा स्टेफनी और राफेल माटोश। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे तो फ्रेंच ओपन की बात करेंगे तो फ्रेंच ओपन में आपका एना शिबाहारा और वेस्ले कुलहोप ये जीते हैं, और आपको उलरिके आइकेरी और जोरेन विलगेन ये लोग हारे हैं। इसके बाद तीसरा नेक्स्ट देखें विंबलडन 2022 की बात करें मिश्रित में नील जो है स्कूप्सी और डेसीरे क्राजविक ये लोग जीते हैं, और मैथी एबडेन और सामथा एस्टूशर ये लोग हारे हैं। और लास्ट यहाँ पे देखें यूएस ओपन 2022 तो इसमें जो है मिश्रित में जो है स्टॉक सैंडर्स जॉन पियरेस दोनों ऑस्ट्रेलिया से हैं, और कस्टन आपको फिलिपकेंस बेल्जियम के और एडुआर्ड रोजर वैसलिन फ्रांस के, ये लोग हारे हैं। बाकी जो है मैं आपको बता देता हूँ आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, तो आप जरूर याद रखेंगे पुरुष युगल, ठीक है, और महिला युगल, ये दोनों जरूर याद रखेंगे, ठीक है। ये पुरुष एकल है, सॉरी पुरुष एकल और महिला एकल, ये जरूर याद रखेंगे। युगल को एक नज़र में ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया हमारा जो है ग्रैंड स्लैम लॉन टेनिस जो है आपका। अब आगे बढ़ते हैं अगला हम लोग गेम की तरफ। अच्छा, इससे कुछ महत्वपूर्ण जो घटना है, जैसे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 से एक आध बात याद रखेंगे। नोवाक जोकोविच जो है जीते हैं, अभी हम लोग देखे थे, ये 10वीं बार इसमें जीते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन में, ठीक है। इसके बाद देखें नोवाक जोकोविच ने राफेल नडाल से ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में रिकॉर्ड 22 पुरुष एकल खिताब जीतने की बराबरी कर ली। तो देखिए नोवाक जोकोविच और राफेल नडाल ये दोनों लोग 22 जो है टोटल जो है जीते हैं। इसके बाद सानिया मिर्जा द्वारा की गई घोषणा के अनुसार उनका आखिरी ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट था, तो सानिया मिर्जा संन्यास ले चुकी है। इसके अलावा देखिए हम लोग फ्रेंच ओपन की बात करें तो नडाल जो है इसमें 14वां फ्रेंच ओपन और 22वां ग्रैंड स्लैम का खिताब जीते हैं। नडाल देखेंगे तो नडाल 36 वर्ष के हैं, ठीक है, और फ्रेंच ओपन पुरुष एकल में जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी हैं, ठीक है। इसके बाद ध्यान देंगे विंबलडन की बात करें हम लोग तो रोजर फेडरर जो है सबसे ज़्यादा विंबलडन खिताब 8 बार जीतने वाले खिलाड़ी हैं, ठीक है। विंबलडन सबसे ज़्यादा जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? Roger Federer. Elena जो है रिबाकिना किसी ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में जीतने वाली कजाकिस्तान की पहली टेनिस खिलाड़ी है, ठीक है। तो पहली टेनिस खिलाड़ी बन गई है कौन? एलेना रिबाकिना, ठीक है। ये सब फैक्ट याद रखेंगे, ऐसे एग्जाम में पूछने का चांस थोड़ा सा कम होता है। यूएस ओपन की बात करें तो कार्लोस अल्कराज पहला ग्रैंड स्लैम का एकल कप जो है खिताब जीते हैं। यूएस ओपन में जो कार्लोस अल्कराज ये पहला ग्रैंड स्लैम खिताब इनके द्वारा जीता गया। इसके बाद नेक्स्ट फैक्ट थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, कहीं हो सकता है पूछ ले आपके एग्जाम में। 19 वर्ष 4 माह की अवस्था में अल्कराज ओपन युग में यूएस ओपन का खिताब जीतने वाले दूसरे सबसे युवा खिलाड़ी बन गए हैं, ठीक है। तो 19 वर्ष 4 माह में जीते हैं। इससे पहले अमेरिका के जो है पीट सम्प्रास, ये जो है 19 वर्ष 28 दिन के ही ये थे और ये पुरुष जो है यूएस ओपन में जो है पुरुष एकल में खिताब जीते थे। इसके बाद देखें तो ईगा स्वीटेक का ये पहला जो है यूएस ओपन खिताब था। तो ये सब थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। तो ये तो हमारा हो गया आपका टेनिस की बात। अब देखते हैं हम लोग खेलो इंडिया जो गेम होता है आपका, यहाँ से भी एग्जाम में आपके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो खेलो इंडिया 2022 के बारे में देख लेते हैं। देखिए आयोजन इसका कहाँ हुआ, पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन कहाँ हुआ? तो आपका उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश के 8 शहरों में आयोजन किया गया और नई दिल्ली में केवल ट्रैक साइकिलिंग किया गया, ठीक है। तो मध्य प्रदेश और नई दिल्ली, ऑप्शन में यदि मध्य प्रदेश दिखता है तब भी आप सही कर सकते हैं, ठीक है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 का आयोजन किया गया, ये देखिए 30 जनवरी से 11 फरवरी 2023 के बीच में किया गया था। ये इसका पांचवा जो है संस्करण था खेलो इंडिया स्कूल गेम्स का। इसके पहले देखेंगे तो ये आपको 2018, 2019, 20, 21, 22, ठीक है। तो इससे पहले 4 बार हो चुका था, 2018 से ये स्टार्ट हुआ है। खेलो इंडिया यूथ गेम का जो है शुभांकर क्या था, तो इसका शुभांकर आशा और मोगली।
एक जो है मादा चीता। मसाल जो है देखेंगे तो अमरकंटक, आधिकारिक गीत जो है इसका था हिंदुस्तान का दिल धड़का दो, ठीक है। खेल इसमें टोटल सत्ताईस, नए खेल इसमें जो खेलो इंडिया यूथ गेम में शामिल किया गया इसको याद रखेंगे, पूछा जा सकता है। तलवारबाजी, ठीक है, वाटर स्पोर्ट्स, कैनोइंग और कायाकिंग और स्लालोम, ठीक है, ये नया नया गेम इसमें शामिल किया गया है खेलो इंडिया यूथ गेम्स में, ठीक है। पहला कौन हो गया? तलवारबाजी हो गया, याद हो गया होगा आपको। वाटर स्पोर्ट्स, कैनोइंग और कायाकिंग और स्लालोम, ठीक है, ये नया नया गेम। अब देख लेते हैं पदक तालिका में क्या स्थिति रहा, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो है पदक कौन जीता है खेलो इंडिया यूथ गेम में, तो ये है कौन आपका महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र जो है देखेंगे टोटल एक सौ आपको इकसठ पदक जीता है, जिसमें छप्पन स्वर्ण, पचपन रजत और पचास कांस्य। अब ओवरऑल आप ध्यान रखेंगे कि महाराष्ट्र एक नंबर पे है खेलो इंडिया यूथ गेम में, ठीक है। हम लोग बात किसकी कर रहे हैं? खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 की। आयोजन कहाँ हुआ था इसका? मध्य प्रदेश नई दिल्ली में। ये इसका पांचवा संस्करण था। शुभंकर आशा ए मंगोली, मसाल अमरकंटक था। आधिकारिक गीत था हिंदुस्तान का दिल धड़कने दो। नए गेम शामिल किया गया था तलवारबाजी, वाटर स्पोर्ट्स, कैनोइंग और काइंग और स्लालोम स्लालोम, ठीक है। आगे देखिए तो इस खेलो इंडिया यूथ गेम में बात करें तो सबसे ज़्यादा पदक कौन जीता? महाराष्ट्र जीता। दूसरे नंबर पे हरियाणा है, तीसरे पे मध्य प्रदेश, चौथे पे आपका, चौथे नहीं है, चौदहवें नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है। तो खेलो इंडिया यूथ गेम में जो है चौदहवें नंबर पे कौन है? उत्तर प्रदेश है, ठीक है। उत्तर प्रदेश टोटल छत्तीस पदक जीता था इसमें। बस इतना ध्यान रखेंगे, महाराष्ट्र जो है टोटल एक सौ इकसठ, एक सौ अट्ठाईस जो है हरियाणा और आपको छियानवे जो है मध्य प्रदेश। सबसे अधिक स्वर्ण भी महाराष्ट्र ही जीता है, फिर हरियाणा, फिर मध्य प्रदेश। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये खेलो इंडिया गेम्स की बात हो गई, ठीक है। अब देखते हैं खेलो इंडिया शीतकालीन खेल होता है, ये 2023 का आयोजन हुआ, ठीक है, गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। खेलो इंडिया शीतकालीन खेल 10 से 14 फरवरी 2023 के, ये इसका तीसरा संस्करण था। टोटल ग्यारह खेल इसमें। शुभंकर हिम तेंदुआ था, ठीक है। तो खेलो इंडिया शीतकाल का आयोजन कहाँ हुआ क्वेश्चन पूछे, आपका आंसर क्या हो जाएगा? गुलमर्ग जम्मू कश्मीर, ठीक है। तीसरा संस्करण था, हिम तेंदुआ इसका शुभंकर था। इसका स्थिति क्या रहा है इसमें देखेंगे तो जम्मू कश्मीर एक नंबर पर रहा, 26 स्वर्ण, 25 रजत और 25 कांस्य के साथ टोटल छिहत्तर पदक मिला। महाराष्ट्र दो पर रहा, हिमाचल तीन पे, उत्तर प्रदेश इसमें उन्नीस नंबर पर रहा। तो पहला हम लोग देख रहे थे खेलो इंडिया यूथ गेम्स, उसमें जो है नंबर वन कौन था? महाराष्ट्र था, ठीक है। अभी हम लोग देखे थे, देखिए महाराष्ट्र नंबर वन था, हरियाणा दो पे था, मध्य प्रदेश तीन और उत्तर प्रदेश आपका चौदह नंबर पे था। अब अगर बात करें, आपसे पूछे खेलो इंडिया शीतकालीन खेल में, तो इसमें क्या स्थिति है? तो चौथे नंबर पर कौन है आपका? यहाँ पे चौथा नंबर नहीं है, उन्नीसवें नंबर पे आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है। पहले पे आपका जम्मू कश्मीर, फिर महाराष्ट्र, फिर हिमाचल प्रदेश, ठीक है। चलिए बाकी इस लेक्चर को जो है एक बार आप देखें, उसके बाद एक बार और रिपीट कर देंगे। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए फीफा विश्व कप, ठीक है, 2022। अब इससे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सबसे पहला बात, ये इसका बाईसवां संस्करण था, ठीक है। आयोजन कहाँ हुआ इसका? कतर में हुआ। 20 नवंबर से 18 दिसंबर के मध्य किया गया। एशिया में आयोजित होने वाला ये दूसरा फीफा विश्व कप था, ठीक है। इससे पहले एशिया में एक बार आयोजित किया गया था। सर्वप्रथम 2002 में देखेंगे तो एशिया में दक्षिण कोरिया और जापान में जो है आयोजन किया गया था। अब दूसरा बार कतर में आयोजन किया गया है, ठीक है। तो फीफा का जो है कौन सा संस्करण था? बाईसवां संस्करण था। आयोजन कहाँ हुआ? कतर में हुआ, ठीक है। एशिया में बात करेंगे तो दूसरी बार आयोजन हुआ, पहली बार 2002 में हुआ था, अभी 2022 में हुआ। अब यदि आपको मान लीजिए स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछ देगा तो ये सब फैक्ट यदि आपको याद है तो आपको आंसर करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए इससे रिलेटेड और फैक्ट हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। देखेंगे तो मध्य पूर्व और अरब देश में फीफा विश्व कप का आयोजन पहली बार हुआ था, ठीक है। एशिया में ही दूसरी बार हुआ है। बाईसवां फीफा विश्व कप का आयोजन कतर के जो है पांच शहर में किया गया था। अब शहर का नाम याद नहीं भी रखेंगे तो कोई बात नहीं है, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे तो उद्घाटन समारोह में फीफा विश्व कप 2022 का पहला मैच जो है इक्वाडोर बनाम कतर खेला गया था, इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। अल जो है बयात स्टेडियम अल खोर में आयोजित किया गया था ये, ठीक है। तो पहला मैच जो है फीफा विश्व कप का किसके किसके बीच हुआ था? इक्वाडोर बनाम कतर के, ठीक है। फीफा विश्व कप 2022 की बात करें तो अगर इसकी हम बात करते हैं 2022 की, तो समापन समारोह का आयोजन कहाँ हुआ? लुसेल्स आइकॉनिक स्टेडियम में किया गया, ठीक है। इसका समापन समारोह है लुसेल आइकॉनिक स्टेडियम में, ठीक है। अब देखिए फीफा विश्व कप 2022 में कतर एकमात्र ऐसा देश था जिसने पहली बार इस प्रतियोगिता में भाग लिया था। ये भी बात थोड़ा सा आप ध्यान में रखेंगे। तो कतर पहला देश था जो इसमें पार्टिसिपेट किया। अब कुछ इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट से रिलेटेड और बातें देख लेते हैं। गोल ऑफ द टूर्नामेंट, ठीक है, ब्राजील के जो है रिचार्लिसन विश्व कप 2022 के ग्रुप चरण में सर्बिया के विरुद्ध एक गोल को प्रशंसकों द्वारा गोल ऑफ टूर्नामेंट जो है चुना गया, ठीक है। ये बात एक नज़र में ध्यान रखेंगे। रिचर्लिसन द्वारा ये गोल बाइसाइकिल किक द्वारा किया गया था, इसे गोल ऑफ जो है टूर्नामेंट जो है चुना गया था, जो रिचर्लिसन ब्राजील के खिलाड़ी हैं उनके द्वारा किया गया गोल। आधिकारिक शुभंकर की बात करें तो ये था लाइव, ठीक है। फीफा विश्व कप का 2022 का लाइव था। फीफा विश्व कप 2022 के लिए लाइव, लाइव को आधिकारिक जो है शुभंकर घोषित किया गया था। लाइव एक अरबी शब्द है, इसका अर्थ क्या होता है? अत्यधिक कुशल खिलाड़ी, सुपर स्किल्ड प्लेयर, ठीक है। आधिकारिक गेंद की बात करें तो अल रिहला, ठीक है, और अल हिल्म, ठीक है। फीफा विश्व कप के बाईसवें संस्करण की बात करें तो आधिकारिक गेंद जो है ये अल रिहला था, ठीक है। ये कौन कंपनी बनाई थी? दोनों जो है एडिडास कंपनी ही ये गेंद का जो है निर्माण की थी, याद रखेंगे।
चलिए आगे देखते हैं। तो ये अल हिल्म और आप देखेंगे तो ये जो फाइनल मैच था अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच फाइनल मुकाबले में अल हिल्म जो है आधिकारिक गेंद का नाम था, और ऐसे जो है देखेंगे तो अल रिहला, ठीक है, ध्यान रखेंगे, एडिडास के द्वारा बनाया गया। आगे देखें, अर्जेंटीना और फ्रांस के मध्य जो है 18 दिसंबर 2022 को क्या हुआ, फाइनल हुआ, और ये फाइनल कहाँ पे हुआ, लुसेल्स स्टेडियम में खेला गया, ठीक है। आपको प्रतियोगिता का परिणाम पता ही होगा, अर्जेंटीना इसमें जीत गया और फ्रांस जो है उप विजेता रहा, ठीक है। तो अर्जेंटीना जो है फीफा 2022 कप जीत गया। फ्रांस के जो है किलियन एम्बापे विश्व कप फाइनल के इतिहास में हैट्रिक लगाने वाले दूसरे खिलाड़ी बने थे, ठीक है। ये तो एक नज़र में ध्यान रखेंगे इसको। आगे देखें, अगला जो है देखेंगे, साथ ही जो है एम्बापे फीफा विश्व कप में दो अलग अलग संस्करणों में फाइनल में गोल करने वाले विश्व के पांचवें और सबसे युवा खिलाड़ी बन गए हैं, ठीक है। अब कुछ और फैक्ट इसमें ध्यान में रखेंगे। फ्रांस के टीम के कप्तान गोलकीपर कौन थे, ह्यूगो लॉरेंस थे, ठीक है। अब कुछ इसमें पुरस्कार दिया जाता है सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए, जिसमें पहला है गोल्डन बॉल। गोल्डन बॉल किसको दिया गया, लियोनल मेसी को दिया गया, ठीक है। टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी इन्हीं को बनाया गया, लियोनल मेसी को, अर्जेंटीना के। गोल्डन बूट जो है किसको दिया गया सर्वाधिक गोल करने के लिए, तो एक किलियन एम्बापे फ्रांस के थे, टोटल आठ गोल किए थे, तो गोल्डन बूट उन्हीं को दिया जाता है जो सबसे ज़्यादा गोल करे, ठीक है। तो ये कौन थे, किलियन एम्बापे, कहाँ के हैं, फ्रांस के, टोटल आठ गोल किए थे। गोल्डन ग्लव जो है किसको दिया गया, टूर्नामेंट के जो सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर होंगे उन्हीं को दिया जाएगा, और ये अर्जेंटीना के हैं एमिलियाना मार्टिनेज, एमिलियाना मार्टिनेज को जो है गोल्डन ग्लव दिया गया। टूर्नामेंट का सर्वश्रेष्ठ युवा खिलाड़ी कौन, एनजे फर्नांडेज, एनजे जो है फर्नांडेज जो है अर्जेंटीना के। ये जरूर याद रखेंगे। फीफा जो है फेयर प्ले ट्रॉफी किसको मिला, इंग्लैंड को मिला, फीफा फेयर प्ले ट्रॉफी, ठीक है, इंग्लैंड को मिला। विश्व कप में अगर मेसी की बात करें हम लोग, तो विश्व कप इतिहास में गोल्डन बॉल पुरस्कार के दो बार जीतने वाले वो विश्व के पहले खिलाड़ी बन गए। एक बार 2014 में जीते थे, अब ये 2022 में जीते हैं फिर से, ठीक है। मेसी जो है आपके फीफा विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक 11 बार मैन ऑफ the match पुरस्कार भी अभी तक जीत चुके हैं, ठीक है। तो ये भी बात थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। फीफा विश्व कप एक संस्करण में सर्वाधिक पांच बार मैन ऑफ the match पुरस्कार जीतने वाले मेसी ही हैं, ठीक है। और 2022 में नाम में दर्ज हो गया है इनका, यानी सर्वाधिक मैन ऑफ the match का पुरस्कार पांच बार जीतने वाले हो गए। मे, मेसी जो है फीफा विश्व कप के इतिहास में सर्वाधिक मैच 26 खेलने वाले खिलाड़ी भी बन गए हैं। मेसी के नाम में विश्व कप में कप्तान के रूप में भी सर्वाधिक मैच खेलने का रिकॉर्ड है। तो ये मेसी से रिलेटेड कुछ फैक्ट था। आगे चलिए हम लोग देखते हैं अगला विश्व कप 2022, इससे महत्वपूर्ण तथ्य हम लोग कुछ देख लेते हैं। अच्छा, इसमें देखें अभी अब इसी से रिलेटेड है आपको विश्व कप 2022 की बात करें, यहाँ पे कुल मैच टोटल कितना खेला गया है, उसमें चौंसठ मैच खेला गया। फीफा की बात कर रहे हैं हम लोग। कुल गोल जो है एक सौ बहत्तर हुआ। खैर ये सब चीज़ें जो है इसमें पेनाल्टी जो है शूट आउट शामिल नहीं किया गया है। सर्वाधिक गोल करने वाली इस फीफा में टीम कौन थी? फ्रांस थी, ठीक है, सर्वाधिक करने वाली याद रखेंगे। पांच फीफा विश्व कप में गोल करने वाले विश्व का एकमात्र खिलाड़ी कौन है? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो, पुर्तगाल के 2006 से 2022। एक ही मैच में किसी टीम द्वारा सर्वाधिक गोल सात किया गया, स्पेन वर्सेज कोस्टा, ठीक है। तो ये सब डाटा एक्स्ट्रा फैक्ट है, आप चाहे तो याद रख सकते हैं इसको। फीफा विश्व कप की बात करें तो पुरुष विश्व कप के इतिहास में पहली महिला रेफरी कौन बनी है? स्टेफनी फ्रापार्ट, फ्रांस की है, कोस्टा रिका के विरुद्ध जो है मैच में बनी थी। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। फीफा जो है पुरुष, अभी देखिए अब महिला जो महिलाएं जो हैं अब पुरुष विश्व कप में यहाँ पे रेफरी बनी है। साथ साथ अभी देखेंगे तभी क्रिकेट टूर्नामेंट में भी अब महिलाएं जो है एम्पायर का काम कर रही हैं। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है चूंकि नया घटना है। तो फीफा पुरुष विश्व कप के इतिहास में पहली महिला कौन हो गई रेफरी बनने वाली? नाम याद रखेंगे स्टेफनी, ठीक है, स्टेफनी भी याद रखेंगे, तो फ्रांस की है ये स्टेफनी फ्रापार्ट, स्टेफनी फ्रापार्ट है, ठीक है। और ये जो है कोस्टा रिका के विरुद्ध जर्मनी मैच में ये रेफरी बनी थी, ठीक है। चलिए तो ये हो गया स्टेफनी। इसके बाद देखिए तेईसवां जो है फीफा विश्व कप कहाँ होगा, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसका 2026 में आयोजन किया जाएगा। आयोजन इसका होगा कहाँ? तो संयुक्त रूप से तीन जगह होगा, उत्तरी अमेरिका के देशों में जैसे कनाडा, मैक्सिको और संयुक्त राज्य अमेरिका। तो पूछा जाएगा कि बताइए कि तेईसवां फीफा विश्व कप का आयोजन कब होगा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? 2026 में होगा। कहाँ किया जाएगा? उत्तरी अमेरिकी देश में। उत्तरी अमेरिकी देश में आपका आ जाएगा कनाडा, मैक्सिको और संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। चलिए एक और इसमें हम लोग फैक्ट देख लेते हैं, आठवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी, ठीक है। तो मैं आपको पहले ही बताया हूँ, आप अपना रिवीजन करते रहें, जो भी UPPCS 2023 Prelims देने वाले हैं, टेस्ट वगैरह देते रहें। और उसके बाद आप क्या करें, करंट अफेयर पे मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम जो भी बचता है आपका वो इन्वेस्ट करें, ठीक है। तो आप करंट अफेयर का लेक्चर जो भी यहाँ पे अभी तक बना दिया गया उसे जरूर देखें, आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेंगे। और एग्जाम से पहले मैं सारा आपको करा दूंगा जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आठवां आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी की बात कर लेते हैं, विश्व कप 2022 में हुआ, ये आठवां हुआ, ठीक है, पुरुष टी ट्वेंटी की बात है, ठीक है, ध्यान देंगे। आईसीसी के द्वारा जो है पुरुष टी ट्वेंटी ये जो है आठवां संस्करण इसका 16 अक्टूबर से 13 नवंबर के बीच हुआ। अब जो है फाइनल मैच का आयोजन इसका कहाँ किया गया? मेलबर्न जो है क्रिकेट ग्राउंड में किया गया, मेलबर्न में। इसमें विजेता कौन रहा था? तो इंग्लैंड इसमें जीता था और पाकिस्तान इसमें हारा था। पाकिस्तान को हरा के इंग्लैंड जो है आठवां टी ट्वेंटी विश्व कप जो है खिताब जीता था, ठीक है। और ध्यान देंगे एक फैक्ट यहाँ पे है कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इंग्लैंड पहली ऐसी पुरुष टीम बन गई है जो एक ही समय में एक दिवसीय, अंतर्राष्ट्रीय और टी ट्वेंटी दोनों प्रारूप में, यानी पैरेलली जो अभी एक दिवसीय हुआ उसमें भी यही जीती है और टी ट्वेंटी में भी यही जीती है। ठीक है, इसमें देखेंगे तो इस टी ट्वेंटी विश्व कप में इंग्लैंड के कप्तान कौन थे? जॉस बटलर थे। ठीक है, जो भी क्रिकेट वगैरह देखते होंगे उनको सारा ये डाटा तो पता ही होगा, जो नहीं देखते होंगे वो थोड़ा सा ध्यान देंगे। अब देखिए इसमें कुछ पुरस्कार मिलता है, जैसे प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट जो है सैम करन को मिला, इंग्लैंड के हैं और यही आईपीएल के अब की बार के सबसे महंगे खिलाड़ी भी रहे हैं। ठीक है, तो सैम करन को क्या मिला है आपको? Player of the tournament. Total तेरह विकेट लिए थे, कुछ रन भी ये बनाए थे। टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन की बात करें तो विराट कोहली बनाए थे भारत से दो सौ छियानवे रन। सर्वाधिक विकेट लेने वाले थे हसरंगा, ये श्रीलंका के थे, टोटल पंद्रह विकेट लिए थे। सर्वाधिक छक्के जो है लगाने वाले खिलाड़ी हैं यहाँ पे सिकंदर रजा जिम्बाब्वे के। टूर्नामेंट में सबसे अधिक चौके लगाने वाले भारत के खिलाड़ी हैं सूर्य कुमार यादव, टोटल छब्बीस चौके इसमें लगाए थे। तो ये डाटा थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। और टूर्नामेंट में सबसे अधिक रन और सबसे अधिक विकेट, ठीक है, ये तीनों डाटा जरूर ध्यान रखेंगे। तो सैम करन, विराट कोहली और सैम करन कौन हो गए? प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट. सबसे अधिक रन बनाने वाले विराट कोहली और वानिंदु जो है हसरंगा सबसे अधिक विकेट लेने वाला। अब उसमें इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन बनाने की पॉसिबिलिटी है, बट पूछने का चांसेस कम है। जैसे हैट्रिक लेने वाले गेंदबाज का आपको सीरीज दिया है, ठीक है, कार्तिकेयन जो है मयप्पम है, इसके बाद श्रीलंका के विरुद्ध है, और जॉस लिटिल, ये लोग जो है इसमें हैट्रिक जो है विकेट लिए हैं। 2024 में जो है नौवां जो है आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन कहाँ होगा? तो ये कहाँ प्रस्तावित है? वेस्ट इंडीज और अमेरिका में। तो 2024 का जो है टी ट्वेंटी विश्व कप जो इसका नौवां संस्करण होगा कहाँ होगा? वेस्ट इंडीज और अमेरिका में। दसवां जो है कहाँ प्रस्तावित है आपको 2026 में? तो ये जो है आपको भारत और श्रीलंका में, ठीक है। तो नौवां आपको वेस्ट इंडीज और अमेरिका, दसवां भारत और श्रीलंका में, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसको। इससे रिलेटेड एक फैक्ट और देख लें आपसे, विराट कोहली से रिलेटेड जो है, विराट कोहली जो है आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप की बात करें तो इतिहास में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। आपसे पूछा जाए कि बताइए आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है, तो विराट कोहली। इसके अलावा एक और बात ध्यान रखेंगे, 2012 से 22 के मध्य पांच आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप के दौरान 27 मैच में 14 अर्धशतक की सहायता से ये आपको ग्यारह सौ इकतालीस रन बनाए हैं। और ये आप जरूर याद रखेंगे, कोहली जो है टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 4000 रन का आंकड़ा पार करने वाले विश्व के पहले क्रिकेटर बन गए हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कोहली जो है विश्व में पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जो टी ट्वेंटी में 4000 प्लस जो है रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं, तो इसको जरूर ध्यान रखेंगे। आगे देख लेते हैं इसमें कुछ और डाटा।
टीम ऑफ द टूर्नामेंट इसमें चुना जाता है। तो आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद जो है ऑफस्टॉस मोस्ट जो है वैल्यूएबल टीम की घोषणा की गई और इस टीम में सर्वाधिक जो है चार खिलाड़ी कहाँ के थे, इंग्लैंड के थे। एक जो टीम बनाया जाता है, ठीक है, मोस्ट वैल्यूएबल जो है देखते हुए कि सबसे ज़्यादा जो है सबसे अच्छा बेहतरीन कौन है, तो ऐसे करके एक टीम बनाया जाता है। उसी में देखेंगे तो भारत पाकिस्तान के भी कुछ खिलाड़ी थे, दो दो खिलाड़ी। ऐसे ये डाटा जो है आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला एक और देख लेते हैं हम लोग इसमें तथ्य। तो अभी तक देखिए हम लोग क्या क्या देखे, एक टेनिस वाला डाटा देख लिए, ठीक है। टेनिस वाला के अलावा हम लोग क्या देख लिए, फीफा विश्व कप 2022। इससे पहले हम लोग यूथ गेम के बारे में बात किए थे जो भारत में आयोजित किया गया, और अभी हम लोग लेटेस्ट देखे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। पांचवा फैक्ट हम लोग देखते हैं राष्ट्रमंडल खेल 2022, ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनाने के चांसेज हैं। बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन कहाँ किया गया, तो पहला फैक्ट याद रखेंगे बर्मिंघम यूके में। आयोजन कहाँ हुआ इसका, बर्मिंघम यूके में आयोजन हुआ 28 जुलाई से 8 अगस्त 2022 के मध्य। अब डेट वगैरह याद नहीं रखें, कहाँ हुआ आयोजन ये जरूर याद रखेंगे, बर्मिंघम यूके में। ध्यान देंगे अगर तो लंदन 1934, मैनचेस्टर 2002 के बाद ये तीसरा बार था जब इंग्लैंड में ये राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन किया गया। तो अभी तक राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन इंग्लैंड में तीन बार किया गया है, ठीक है। चलिए बाकी जो है जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है मैं आपको यहाँ बता देता हूँ क्या क्या आपसे पूछा जा सकता है। बाकी डाटा तो बहुत सारे हुए हैं, ठीक है। अब ये समय नहीं है कि बिल्कुल हम लोग एकदम डिटेल्ड में डेप्थ में जाके डूब के, जैसे मेरियाना गर्त में जाके हम लोग जो है कुछ डाटा निकाले, वो टाइम अब रह नहीं गया, ठीक है। बाकी जो है हम इतना फैक्ट कवर करा देंगे कि आपका कोई क्वेश्चन यहाँ से नहीं छूटेगा। देखिए बाईसवां जो राष्ट्रमंडल खेल हुआ इसमें बहत्तर देश पार्टिसिपेट किए, ठीक है, बहत्तर देश या क्षेत्र दिया है, पैंतालीस सौ से अधिक एथलीट और उन्नीस खेल और आठ पैरा खेलों में भाग लिया गया, ठीक है। तो बहत्तर देश टोटल पार्टिसिपेट किए, पैंतालीस सौ से अधिक एथलीट। बर्मिंघम 2022 में निम्न जो है चार खेलों को पहली बार शामिल किया गया, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। ये बर्मिंघम जो है बात करें राष्ट्रमंडल खेलों की तो इसमें जो है बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल में चार खेल कौन शामिल किया गया। पहला महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट, ठीक है, महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट को शामिल किया गया, इससे पहले क्रिकेट नहीं था। Three by three basketball, three by three जो है व्हील चेयर बास्केटबॉल और मिक्स्ड जो है सिंक्रोनाइड डाइविंग, ये चारों गेम इसमें आया। तो पहला तो महिला टी ट्वेंटी हो गया, दूसरा three by three basketball, next क्या हो गया three by three wheel chair basketball, तो बास्केटबॉल दोनों है, थ्री बाई थ्री का बास्केटबॉल है और व्हील चेयर है। उसके बाद लास्ट जो है चौथा मिक्स्ड सिंक्रोनाइज्ड डाइविंग, ठीक है। तो ये चारों खेल को याद रखेंगे, पूछने के चांसेज हैं यहाँ पे क्वेश्चन। 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल निशानेबाजी शूटिंग इस संस्करण से हटा दिया गया था, तो ये भी ध्यान रखेंगे, जो निशानेबाजी है जो शूटिंग है इसमें इसको हटा दिया गया, ठीक है। अब देख लेते हैं क्या प्रदर्शन रहा इसमें।
राष्ट्रमंडल खेल में 2022 का उद्घाटन और समापन समारोह का आयोजन कहाँ हुआ, कौन स्टेडियम में हुआ? तो ये था आपको अलेक्जेंडर स्टेडियम। तो इसका उद्घाटन भी यहीं पे हुआ था और समापन भी यहीं पे हुआ था, अलेक्जेंडर स्टेडियम में। ठीक है, आ, ये बात कर लेते हैं पदक तालिका के कौन सबसे सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया। तो ऑस्ट्रेलिया जो है राष्ट्रमंडल खेलों में सबसे ज़्यादा कुल जो है एक सौ अठहत्तर पदक जीत के नंबर वन पे रहा। और ऑस्ट्रेलिया देखेंगे तो टोटल यहाँ पे सिक्सटी सेवन जो है सड़सठ आपको स्वर्ण पदक, संतावन रजत और चौवन जो है कांस्य पदक यहाँ पे जीता। ठीक है, इंग्लैंड जो है दूसरे स्थान पे रहा यहाँ पे एक सौ छिहत्तर पदक के साथ, कनाडा तीसरे स्थान पे, भारत चौथे स्थान पे। याद रखेंगे। अब भारत वाला डाटा ये सारा आप याद रखेंगे। भारत टोटल कितना पदक जीता है? तो इकसठ जीता है, जिसमें बाईस स्वर्ण, सोलह रजत और आपको तेईस कांस्य। ये डाटा आपको जरूर याद रहना चाहिए, तीनों डाटा। ठीक है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। बाकी जो है ये एक नंबर नज़र में ध्यान रखेंगे। वैसे आपको याद क्या क्या रखना है इसमें, पहला नंबर वन जो है पदक तालिका में कौन रहा, तो ऑस्ट्रेलिया रहा। ठीक है, हम लोग बात किसका कर रहे हैं अभी, कौन से गेम की बात कर रहे हैं, बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल की। ठीक है, आयोजन कहाँ हुआ, बर्मिंघम में हम लोग देख चुके हैं। नंबर वन जो है इसमें कौन रहा है, ऑस्ट्रेलिया रहा है। ठीक है, एक सौ अठहत्तर पदक के साथ। इंग्लैंड जो रहा है आपको दो नंबर पे एक सौ छिहत्तर, ये संतावन जो है इसको स्वर्ण मिला है। ये देखिए तो सड़सठ हुआ है, दस कम इसे संतावन, ये तो काफ़ी कम है। ठीक है, लगभग आधा ही हो गया। ठीक है, आधा से भी थोड़ा कम हो गया, तो छब्बीस हो गया कनाडा और उससे नीचे बाईस और फिर न्यूजीलैंड हो गया आपका पाँच पे। ठीक है, तो याद रखेंगे भारत जो है टोटल कितना पदक जीता है, इकसठ, बाईस स्वर्ण, सोलह रजत और तेईस कांस्य। ठीक है, चलिए याद रखेंगे इतना। आगे देखते हैं और इससे रिलेटेड क्या फैक्ट आप याद रख सकते हैं। एमा मैकियोन, ऑस्ट्रेलिया के तैराक एमा मैकियोन छः स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य पदक के साथ बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल में सबसे सफल एथलीट जो है रही। तो सबसे सफल एथलीट कौन रही है इसमें, नाम क्या है इनका, एमा मैकियोन। एमा मैकियोन जो है सबसे सफल एथलीट रही है। और क्यों ऐसा रही है, क्योंकि ये आपको छः एक सात आठ टोटल आठ पदक जीती है, जिसमें छः स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य। ठीक है, तो सबसे सफल खिलाड़ी जो है एथलीट कौन रही है, एमा मैकियोन। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की तैराक है। आगे देखें, एमा मैकियोन चौदह स्वर्ण पदक सहित बीस पदक जीतकर राष्ट्रमंडल खेलों के इतिहास में सबसे सफल एथलीट भी बन गई है। तो ओवरऑल यदि बात करें तो बाईसवां में टोटल आठ ही पदक मिला है, ये इनका टोटल जो है अभी तक का प्रदर्शन है। आगे देखें, एक और नाम यहाँ पे है Feng Tio Tian Wei. Feng Tian Wei Singapore की जो है महिला टेबल जो है टेनिस खिलाड़ी है। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में इन्हें प्रतिष्ठित जो है डेविड डिक्सन अवार्ड से सम्मानित किया गया। ठीक है, ये कुल जो है तीन स्वर्ण पदक जीती थी। डेविड जो है डिक्सन अवार्ड किसको मिला है, फेंग तिया वेई को।
बर्मिंघम में देखें भारत की स्थिति, तो अभी हम लोग देखे थे भारत टोटल इकसठ पदक इसमें जीता था, ठीक है। तो ये बर्मिंघम में दो सौ पंद्रह जो है एथलीट भाग लिए थे, एक सौ सात जो है आधिकारिक ऑफिशियल सहित तीन सौ बाईस जो है सदस्य वगैरह यहाँ पे पहुंचे थे। ये सब पूछने के चांसेस कम है। भारत दल में देखेंगे तो अनहत सिंह चौदह वर्ष स्क्वैश में सबसे युवा, जबकि सुनील बहादुर पैंतालीस वर्ष के सबसे उम्रदाज खिलाड़ी थे जो इसमें शामिल हुए थे। तो सबसे कम जो है उम्र के खिलाड़ी अनहत सिंह और सुनील जो है बहादुर सबसे अधिक उम्र के खिलाड़ी जो है पार्टिसिपेट किए थे इस गेम में। इसके अलावा देख लेते हैं मनप्रीत सिंह हॉकी और पीवी सिंधु बैडमिंटन उद्घाटन समारोह में ये लोग भारत की ओर से ध्वजवाहक रहे। कौन कौन? तो मनप्रीत सिंह हॉकी से और पीवी सिंधु बैडमिंटन से। जबकि देखेंगे तो निकत जरीन जो महिला मुक्केबाज है और अचंत शरद कमल, ये लोग समापन समारोह में ध्वजवाहक रहे थे, ठीक है। तो ये भी डाटा याद रखेंगे, पीवी सिंधु और मनप्रीत सिंह ये लोग उद्घाटन में और समापन समारोह में निकत जरीन और अचंत शरद कमल। आगे देखेंगे तो संकेत जो है सरगर भारतोलन पचपन किलोग्राम में भारत का पहला पदक रजत पदक जीते। तो इस गेम में जो है भारत की ओर से पहला पदक जीतने वाले कौन है? संकेत सरगर हैं, नाम याद रखेंगे। जबकि मीराबाई चानू भारतोलन महिला में उनचालीस किलोग्राम में भारत की ओर से पहला स्वर्ण पदक जीती, ठीक है। तो भारत की ओर से पहला स्वर्ण पदक जीतने वाली कौन खिलाड़ी हो गई? मीराबाई चानू, भारतोलन के उनचालीस किलो के कैटेगरी में, ठीक है। जबकि पहला पदक पूछा जाए तो वो हो गए संकेत जो है आपको सरगर, ठीक है, ये रजत पदक जीते थे। आगे देखें बाईसवें राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने निम्न खेल जो भी स्पर्धा हुआ था इसमें पहली बार पदक जीता था। जैसे देखें यहाँ पे लॉन बॉल्स की देख ले, महिला टीम स्वर्ण पदक इसमें जीती है, पुरुष टीम जो है रजत पदक जीता है, पहली बार इस गेम में जीता गया है। एथलीट्स की बात करें यहाँ पे तो देखिए एथलीट्स में ये नाम आपको कुछ दिया गया है, जैसे तीन हज़ार मीटर जो है स्टीप स्टीपल चेंज में अविनाश सांबले हैं, ठीक है। तो एक नज़र में आप ये ध्यान रख सकते हैं। महिला भाला फेंक में अनु जो है रांकी, इनको कांस्य मिला है। ऊंची कूद में जो तेजस्विनी शंकर, ये जो है पहली बार ये लोग जीते हैं, ठीक है। तो ये जो है पहली बार ये पदक जीते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। एक हज़ार मीटर के जो है पैदल चाल में प्रियंका गोस्वामी है, इनको रजत पदक मिला है। संदीप कुमार को कांस्य मिला है पुरुष वर्ग में, ठीक है। आगे देखें पैरा टेबल टेनिस की बात करें अगर हम लोग तो भाविनी पटेल स्वर्ण पदक महिला एकल में और सोन लवेन पटेल कांस्य जो है महिला एकल में, ये पैरा में हो गया। अब महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट जो है इसमें चूंकि आप देखे थे कि टी ट्वेंटी क्रिकेट भी पार्टिसिपेट किया है, वो भी महिलाओं वाला, तो ये रजत पदक जीती थी, ठीक है। अब थोड़ा सा अंचत जो है शरद कमल के बारे में जान जाए, चालीस वर्षीय जो है टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं।
तीन स्वर्ण सहित चार पदक जो जीतकर राष्ट्रमंडल खेलों में 2022 में भारत के सबसे सफल खिलाड़ी रहे। तो ये टोटल जो है कितने जो है पदक जीते हैं आपको, टोटल चार पदक, यानी ओवरऑल जो है चार पदक, इसमें तीन स्वर्ण रहा। और भारत की ओर से सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन वाले खिलाड़ी कौन हो गए? अंचत शरद कमल। इन्होंने पुरुष एकल, मिश्रित युगल और पुरुष टीम स्पर्धा में स्वर्ण, जबकि पुरुष युगल स्पर्धा में रजत पदक, और इन्हीं को जो है आपको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भी दिया गया है। एकमात्र खिलाड़ी हैं ये, ठीक है। चलिए, राष्ट्रमंडल खेलों के इतिहास में जो है एल्डोस पॉल ने ट्रिपल जंप स्पर्धा में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। तो ये भी बात आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे पेरी। 2022 में राष्ट्रमंडल खेलों का आधिकारिक शुभंकर कौन था? पेरी था, ठीक है। एक बहुरंगी बैल है, ठीक है, मल्टी कलर्ड बुल, तो पेरी जो है इसका शुभंकर रहा था, ये बात भी ध्यान में रखेंगे। आखिरी दिन जो है पीवी सिंधु की जीत के साथ ही भारत ने राष्ट्रमंडल खेलों के इतिहास में अपना दो सौवा जो है स्वर्ण पदक हासिल किया। तो भारत टोटल ओवरऑल है अभी तक। भारत राष्ट्रमंडल खेलों के इतिहास में कुल 203 स्वर्ण पदक के साथ ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और कनाडा के बाद ही चौथे स्थान पे है। अभी तक ओवरऑल बात करें तो राष्ट्रमंडल खेलों में सबसे अधिक स्वर्ण कौन जीता है? ऑस्ट्रेलिया जीता है एक हज़ार तीन, दूसरे पे इंग्लैंड है सात सौ तिहत्तर के साथ, और कनाडा जो है पाँच सौ दस के साथ, और चौथे पे कौन है? दो सौ तीन स्वर्ण के साथ कौन है? आपको भारत है, ठीक है। तो ये टोटल ओवरऑल है, ये सब डाटा आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो इस लेक्चर में हम लोग इतना ही रखते हैं, बहुत सारा डाटा हो गया आपका। अच्छा, हम लोग क्या क्या देखें एक बार थोड़ा सा इसको हम लोग रिपीट कर देते हैं कि अभी तक हम लोग हाईलाइट पॉइंट इसको देख लेते हैं, थोड़ा सा डाटा बहुत सारा हो गया, फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको कवर करेंगे जो भी इसका बचा हुआ है, ठीक है। आप पे बर्डन नहीं होना चाहिए बिल्कुल, आप इंजॉय करते हुए इसको जो है देखते रहें। देखिए, सबसे पहले हम लोग देखे थे ग्रैंड स्लम के बारे में देखे थे, यानी लॉन टेनिस के बारे में देखे थे। इसमें चार तरह का होता है प्रतियोगिता, आपको पता होना चाहिए। एक ऑस्ट्रेलियन ओपन है, एक फ्रेंच ओपन है, एक विंबलडन है, एक यूएस है। फ्रेंच ओपन का 2023 आयोजन हो चुका है, इसमें नोवाक जोकोविच जीते थे सर्बिया के। विंबलडन में भी नोवाक जोकोविच जीते थे। यूएस ओपन की बात करें तो यहाँ पे कार्लोस अल्कराज जीते थे और फ्रेंच में आपको राफेल नडाल। इसके अलावा देखेंगे महिला एकल में जो है ऑस्ट्रेलिया में देखेंगे तो एरिना साबालेंका, ठीक है। उसके बाद फ्रेंच में देखेंगे तो ईगा स्वीटेक और यूएस में भी ईगा स्वीटेक ही। विंबलडन में जो है एलेना रिबाकिना, ठीक है। इसके अलावा हम लोग नेक्स्ट क्या देखे थे आपको, नेक्स्ट हम लोग देखे थे इसके अलावा यहाँ पे आपका खेलो इंडिया यूथ गेम, इसका आयोजन जो है आपको मध्य प्रदेश के आठ शहर और नई दिल्ली में आयोजन किया गया। ये इसका पांचवा संस्करण था, ठीक है। नया खेल इसमें तलवारबाजी, वाटर स्पोर्ट्स ये सब शामिल किया गया था, काइनिंग और स्लालोम। महाराष्ट्र सबसे अधिक इसमें पदक जीता था, आपको हरियाणा दो पे रहा था, मध्य प्रदेश तीन पे और उत्तर प्रदेश चौदह नंबर पे रहा था।
इसके अलावा हम लोग खेलो इंडिया शीतकालीन खेल के बारे में बात किए थे 2003, तो ये जो है गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में इसका आयोजन हुआ था, तीसरा इसका संस्करण था, हिम तेंदुआ शुभंकर था। पदक तालिका की बात करें तो जम्मू कश्मीर इसमें विजेता जो है, यानी सबसे अधिक जो है जम्मू कश्मीर के पास पदक गया था, टोटल छिहत्तर, फिर महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश उन्नीस पे था। फीफा विश्व कप का बाईसवां संस्करण था, कतर में इसका आयोजन किया गया, ठीक है। और इसमें ध्यान देंगे तो इसमें जो है डाटा जो आपको ध्यान रखने वाला है, तो फीफा विश्व कप आयोजन जो है अरब देश में पहली बार किया गया था, एशिया में दूसरी बार किया गया था, ध्यान रखेंगे। उद्घाटन जो है 2022 में पहला मैच जो है इक्वाडोर बनाम कतर खेला गया था, कहाँ पे? अल बयात स्टेडियम में, ठीक है, ये सब ध्यान में रखेंगे आप। फीफा विश्व कप 2022 में कतर एकमात्र ऐसा देश था जो पहली बार इसमें भाग लिया था, ठीक है। गोल ऑफ टूर्नामेंट जो है इसके लिए आपको ब्राजील के रिचार्लिसन को चुना गया था। इसका आधिकारिक शुभंकर लाइव था, ठीक है। आधिकारिक गेंद जो है अल रिहला और अल हिल्म जो एडिडास के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। विजेता अर्जेंटीना रहा था, वो विजेता आपको फ्रांस रहा था, ठीक है। ये सब बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इतना सारा फैक्ट ध्यान रखेंगे, बाकी इसमें प्लेयर ऑफ टूर्नामेंट वगैरह हम लोग देख ही लिए थे। इसके अलावा देखें नेक्स्ट, तो नेक्स्ट हम लोग गेम देखे थे आपको आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, ठीक है। ये इसका आठवां संस्करण था और इसमें जो है विजेता इंग्लैंड रहा था, उप विजेता पाकिस्तान रहा था, ठीक है। Player of tournament Sam Curran को चुना गया था। टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन विराट कोहली, टूर्नामेंट में सबसे कम जो है विकेट आपको हसरंगा को, सॉरी सबसे अधिक विकेट जो है हसरंगा को मिला था। 2024 का टूर्नामेंट कहाँ आयोजित होगा? वेस्ट इंडीज और अमेरिका में। और 2026 में जो है दसवां संस्करण इसका भारत और श्रीलंका में संयुक्त रूप से आयोजन किया जाएगा। ये सब हम लोग देख लिए थे। इसमें एक और फैक्ट आप याद रखिएगा, टी ट्वेंटी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी विराट कोहली बन गए हैं, चार हज़ार से अधिक रन बनाने वाले, ठीक है। ये सब आप बात ध्यान रखेंगे। राष्ट्रमंडल खेल हम लोग लास्ट में देख रहे थे, बर्मिंघम यूके में इसका आयोजन किया गया। यूके में इसका तीसरी बार जो है, अगर बात करें इंग्लैंड में तो तीसरी बार राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया, ठीक है। तो ये सब फैक्ट आप याद रखेंगे। पदक तालिका एक बार हम इसमें देख लेते हैं राष्ट्रमंडल खेल में, ठीक है, किसका क्या स्थिति रहा, क्योंकि यहाँ से जो है क्वेश्चन पूछने का चांस सबसे ज़्यादा है आपको। ऑस्ट्रेलिया सबसे अधिक यहाँ इसमें एक स्थान पर रहा। ओवरऑल देखेंगे तो आज तक ऑस्ट्रेलिया ही रहा है और इसमें भी ऑस्ट्रेलिया ही रहा है। टोटल सड़सठ स्वर्ण, दूसरे नंबर पर इंग्लैंड जो है संतावन, कनाडा छब्बीस और भारत जो है बाईस। ओवरऑल बात करें तो एक सौ अठहत्तर पदक ऑस्ट्रेलिया को मिला, एक सौ छिहत्तर इंग्लैंड, बानवे आपको कनाडा और इकसठ आपको भारत, और न्यूजीलैंड पाँचवें नंबर पर उनचास जो है टोटल पदक के साथ था। इसके अलावा जो है नेक्स्ट जो है हम लोग ध्यान देंगे तो इस बार जो है इसमें कुछ नए नए गेम को जो है पार्टिसिपेट किया गया था, जिसमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, ठीक है, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप मैं बोल दिया, महिला टी ट्वेंटी, ठीक है, महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट को भी इसमें शामिल किया गया था, ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और इसमें भारत विजेता भी रहा था, भारत को जो है इसमें ध्यान देंगे तो भारत को शायद इसमें रजत, हाँ रजत ही मिला था महिला टी ट्वेंटी में। अंचत शरद कमल के बारे में याद रखेंगे, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी बने थे और इनको जो है आपको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी दिया गया है। पेरी इसका जो है अब की बार का आधिकारिक शुभंकर था, ये एक बहुरंगी बैल है, ठीक है। चलिए तो ये सब हम लोग डाटा देखें राष्ट्रमंडल खेल से रिलेटेड। आगे जो है हम लोग आपका अगले लेक्चर में जो भी गेम इंपॉर्टेंट गेम है सारा कुछ ही हम लोग कवर कर लेंगे। देखिए अपने को पता नहीं है कि कौन सा एग्जाम में जो है कौन सा क्वेश्चन आएगा, इतना पता है कि खेल वाले टॉपिक से जो है हो सकता है दो क्वेश्चन आपको देखने को मिले, ठीक है, और हो सकता है दो प्लस भी हो जाए, ठीक है, और संभावना ये भी है कि कहीं एक क्वेश्चन पूछा जाए, तो अपने को पता नहीं है, बट ये पता है कि खेल से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो हम लोग छत्तीसवां जो है राष्ट्र खेल 2022 देखेंगे अगले लेक्चर में, ठीक है। चलिए तो लेक्चर को अधिक से अधिक आप लोग शेयर करते रहें और पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएगा। तो शाम तक रात तक जो है जो भी आपको लेक्चर करा दिया गया है उसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।